हे गाइस, तो आप सभी के क्लास में या दोस्तों में कोई ऐसा स्टूडेंट होता है जो कुछ दिन पढ़कर ही, यानी कि पाँच से छः घंटा पढ़कर ही अच्छे मार्क्स ला देता है। लेकिन वही एक ऐसा स्टूडेंट जो दस से बारह घंटा पढ़ने के बाद भी अच्छे मार्क्स कवर नहीं कर पाता है, यानी कि जो चार से पाँच घंटा पढ़ रहा है वो ninety two ninety five percent mark ला रहा है, लेकिन जो दस से बारह घंटा पढ़ रहा है उसका कोई मार्क्स उतना अच्छा आ नहीं रहा है। तो ऐसे क्या रीज़न है, वो ऐसा क्या पढ़ता है जिसके कारण उसके मार्क्स अच्छे आ जाते हैं और आपके मार्क्स थोड़े कम रह जाते हैं? तो उसका आंसर मिलता है स्मार्ट वर्क। जी हाँ, आप पढ़ रहे हो वो मायने नहीं रखता है, आप क्या पढ़ रहे हो और उसके साथ आपकी तैयारी कैसे है, यानी कि जो आप पढ़ रहे हो ना वो स्मार्टली पढ़ रहे हो कि नहीं। तो आज मैं आपको बताऊंगी how to do smart work in your daily study, यानी कि आपकी जो स्टडी में स्मार्ट वर्क है उसके बारे में कि ऐसा आप क्या करें जिसको आप भी उसकी यानी कि ninety two ninety five percent, ninety nine percent mark cover करें। तो देखिए, सबसे पहले मैं प्रीति आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल STUDY POINT पे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी ना तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जो भी होता है सब कीजिएगा। तो चलिए आज मैं बताती हूँ कि स्मार्ट वर्क का तरीका क्या है, और इसमें जो मैं तीन चार पॉइंट बोलूँगी उसमें से आप करके एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर बेनिफिट ही होगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं, आप कभी भी उठे, कभी भी उठने का मतलब है दस बजे उठो, नौ बजे उठो, बारह बजे उठो, कभी भी। ऐसा ज़रूरी तो है नहीं कि आप क्या करोगे, तीन बजे उठोगे, चार बजे उठोगे। आप किसी भी आवर में उठे और उसके बाद एक घंटा अपने शांत दिमाग से आप पढ़िए। उसके बाद मानिए आपका पूरा दिन बहुत अच्छा होगा। पूरा दिन अच्छा होने का मतलब है आप जब भी पढ़ने बैठोगे ना तो आपका मन लगेगा, कॉन्सेंट्रेट रहोगे। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं ना जो तीन बजे चार बजे तो उठ जाते हैं, लेकिन मतलब अच्छे से पढ़ते नहीं, ऐसे जैसे सो सोते रहते हैं, अभी उनका मन नहीं अभी है। तो नींद पूरा ही कर लो, नौ बजे उठो, दस बजे उठो, एक घंटा अगर आपने एक घंटा बहुत अच्छे से कॉन्सेंट्रेट होकर पढ़ लिया तो मानना आप पूरे दिन अगर जब भी बैठते हो पढ़ने के लिए बहुत अच्छा फील करोगे।
सेकंड पॉइंट, आप जो पढ़ रहे हो ना, मान लीजिए एक बुक है मेरे पास एनसीईआरटी की, कोई सी भी बुक ले लीजिए, मैं बायोलॉजी की बुक ले लेती हूँ। उस बुक से आप जो पढ़ रहे हो उसमें खुद से क्वेश्चन बनाइए और खुद से उसका आंसर भी दीजिए, यानी कि उसके क्वेश्चन भी लिखिए, खुद आंसर भी बताइए, तब होगी पढ़ाई असली। असली पढ़ाई तब स्टार्ट होगी जब खुद से क्वेश्चन आंसर करोगे ना, तो बहुत ज़्यादा समझ में आएगा। थर्ड और इम्पॉर्टेंट क्या है पता है? प्रोक्रेस्टिनेशन। अब प्रोक्रेस्टिनेशन क्या है कुछ लोग नहीं जानते होंगे, तो मैं बता देती हूँ कि जब पढ़ते पढ़ते हम लोग रहते हैं ना, तो कोई चीज़ सोचने लगते हैं, अरे यहाँ जाना है, कल कल वो करना है, ये करना है, मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें हर जगह सोचने लगती है माइंड कि क्या करना है। पढ़ाई में ना ध्यान होके हम लोग दूसरी तरफ सोचने लगते हैं। तो इसको सबसे इम्पोर्टेंट है, ये कैसे दूर करें, प्रोक्रेस्टिनेशन कैसे हम लोग दूर करें, यानी कि हम लोग पढ़ते पढ़ते दूसरी चीज़ें सोचना कैसे बंद करें। तो अब सुनिए, आपके पास जो भी बुक है, जो भी आप पढ़ रहे हो वो तो सही है, उसके साथ एक रफ कॉपी ज़रूर रखें। क्यों? सुनिए, आप जो पढ़ रहे हो ना, जब उसको राइट करते रहोगे ना, यानी कि पढ़िए, उसमें से जो मेन वर्ड आ रहा है उसको लिखिए। लिखना इसलिए है क्योंकि आपका माइंड हो जाएगा बिजी। जब आपका माइंड बिजी रहेगा तो वो किसी दूसरे चीज़ के बारे में थिंक ही नहीं कर सकता। यानी कि इससे आपको बेनिफिट है, या आपको एक तो हार्ड वर्ड मिल जाएगा और आपका माइंड भी कॉन्सेंट्रेट रहेगा, आप दूसरी चीज़ों के बारे में सोच नहीं पाओगे, आप केवल पढ़ाई पे कॉन्सेंट्रेट करोगे। ये करिएगा, क्या करना है ना, लिखते रहना है। लिखने से हमारा माइंड बिजी रहता है और सोचता, मतलब दूसरी चीज़ों के सोचता कम है। ठीक। थर्ड, नेक्स्ट क्या है, जो भी होगा फोर्थ पॉइंट, देखिए हर एक चीज़ को लॉन्ग टर्म याद रखने के लिए भी राइटिंग करना ज़रूरी है। हम लोग पढ़ के याद तो कर लेते हैं, लेकिन वो लॉन्ग टर्म नहीं, वो शॉर्ट टर्म होता है। लॉन्ग टर्म, लंबे समय तक याद रखने के लिए लिखना ज़रूरी होता है। ठीक है, तो लॉन्ग टर्म, हमको लॉन्ग टर्म मेमोरी करनी है ना, तो लिखना पड़ेगा। लिखने से क्या होता है ना, आपको बहुत दिनों तक कोई भी चीज़ें याद रहती है। तो आपको करना है अपने आप से लड़ना है, यानी कि खुद से लड़ना है, खुद से जीतना है और खुद ही से हारना है। कैसे? जब आप खुद से लड़ोगे ना तो नेगेटिव चीज़ों को हराओगे, पॉजिटिव चीज़ों को जीतोगे, मतलब उनसे जीतोगे। तो I hope कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।